हेलो फ्रेंट्स वेलकम ठोटो एलेक्टिकल और साज जानेंगे हैं कि ढूटी चालो हमें जानेंगे डूजि nerves का ऊप्रत हे डूजिंग भल्ब जो होता है डूजिं यूनिट के अंदर होता है उसी के बारे में जानेंगे मेसे काम कितना करेंट जाता है कितना signal वायर होता है इसका connection कहां से होता है और अगर खराब हो जाए तो कौन-कौन सा fault code देता है या इसका connection तो मतलब dozing bulb का कितना fault code होता है और इसमें current कितना जाता है यह कैसे काम करता है यह कैसा होता है यह सारा कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे तो तो उसमें देखिएगा कपलर के उपर लिखा होता है उसका PIN नमबर T, U, V और उपर में खाली जगा रहता है उसके बाद से नीचे में आईएगा तो होगा L, M, उसके बाद से ये खाली जगा होगा जिसने वायर नहीं लगा रहता है उसके बाद से होता है P, R, S, उसके तो इसमें कोई वाइर लगा हुआ नहीं रहता है उसके बाद आएगा यहां पर एक खाली जगा है यहां पर आएगा बी फिर यहां खाली जगा और यहां पर सब्सक्राइद में और जा करें जो भी सेंशर आपको वीडियो देख लीजएगा मैंने dozing unit के उपर एक वीडियो बनाया है कि उसमें कितना wire जाता है कौन wire किस sensor का लगा होता है sensor देखने में कैसा है dozing unit के अंदर कितना sensor लगा होता है कौन कौन sensor है उसका नाम क्या है वो उसका काम कैसे काम करता है यह सारा कुछ मतलब उस वीडियो में बत बताया गया है ठीके तो उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा और देखे यहाँ पे डोजिंग भल्ब जो होता है उसका connection होता है जो यह इम लिखा वाना इम पीन इसी से उसका connection होता है जो इम पीन में जो वायर होता है वो डोजिंग भल्ब का ही वायर होता है और देखिए जो यहाँ पे हम इसको लिख दे रहा है यह पीन नमबर एम यह होता है आउटपूट सिगनल ठीके और देखिए का इसमें जो वायर लगा होता है वो ग्रीन पे प्रक्राम मेरका होगा और यह होता है आउटपूट सिगनल यहाँ से आउटपूट फीनल निकालता है डोसिंग उनिट तो यह window ए जैसे हो गया हमारा डोसिंग भर इसमें लगा होता है दो वायर तो एक तो हो गया pin number m से आ रहा है ठीक है और दूसरा जो है वो होता है pin number t देखिए यह जो तीनों pin है ना pin number t और u और v यह तो तीनों pin होता है return यानि ground का ठीक है यह तीनों pin का connection अगर आप मिला येगा मल्टिमीटर से continuity मिलाएगा तो मिल जाएगा ठीक है तो ये तीनों वायर होता है ground और ये देखे ये pin नंबर M हो गया और जो दूसरा वायर है वो आता है pin नंबर T से यानि ये जो pin नंबर T ये यहां से जाएगा एक ground dozing भल्ब में और उसका वायर का कलर होगा pink पर yellow कलर का वायर होगा pink पर yellow ठीक है pink पर yellow होगा ये return वायर है ये जा रहा है direct यहां पर ठीक है dozing भल्ब डूजंग फल्प में देखिए डूजंग कयाक करता है डूजंग फल्प की अंदर क्म वक्वयल लगा ँन्दर होता वक्वयल जैसे हो गया हमता दूजिंग हो सब्सक्राइब लगा रहेगा खांग व यो क्वार्इर एंदर वक्वार एम और डी ये जैसे तो यहां से अगर वो तीन वोल्ट यहां से अगर वो तीन वोल्ट आगया तो Prim क्या समझेगा कि हमारा दोनों वायर लगा हुआ है और इसका क्वायल भी सही है इसी लिए ये तीन वल्ट यहाँ तक आ रहा है तो वो आपको कोई जबने कोई फर्ड कोड नहीं देगा ऐसले निए का अगर प्रोवलम होगार ये से 3 वोड़ कहीं और क्लिए में होगया या ground कहीं body में हो गया या कहीं positive इसको मिल गया तब जा करके वो फर्ट कोट देगा तो फ्रेज डोजिंग भल्ब का जो फर्ट कोट होता है वो तीन फर्ट कोट होता है पहला होगा 35 65 ये भी डोजिंग भल्ब का है ठीक है 35, 65, dozing bulb का है 35, 66 35, 66 dosing bulb और एक फर्ट कोड होता है 35, 68 dosing bulb ठीक है तो dosing bulb का 3 फर्ट कोड होता है 35, 65, 36 और 35, 68 ये 3 फर्ट कोड हो गया dosing bulb का और इसमें pin नमबर m में आता है तिरी वोल्ट और पिन नंबर जो टी है उसमें ग्राउंड आता है ठीक है तो डोजिंग भल्ब के बारे में हो गया इसके बासे देखिए इसमें डोजिंग यूनिट के अंदर जितना भी सेंसर लगा होता है वो प्रेसर सेंसर हो या रिटन भल्ब हो या जो मोटर उसके कब आएगा अगर ओपें कर दिया जा यह सरकीट जो है ऑपन कर दिया सब्सक्राइब भें घोर यह मतलब के आंगे जब हमारा 서benone घंवीडियो की हार 서co के बिदियेंगा हर 35-35 पर भी होगा, 35-36 पर भी होगा और 35-38 पर भी होगा ठीक है तो एक के करके हम वीडियो लाएंगे इस जितना फर्ल्ट कोड है उस सब पर ठीक है तो इसलिए हमारा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए